हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे और आपके plants भी हेल्दी होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और एक यूनिक फ़र्टिलाइज़र, एक बहुत ही अनोखा खाद जो आज हम बनाने वाले हैं बेकार चीज़ से, घर की वेस्ट ऑफ किचन मटेरियल से। और फ्रेंड्स, पूरी जानकारी के लिए बने रहें मेरे साथ पूरी video में, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और जिन लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया है, जल्दी से subscribe करें अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानने के लिए, plants के लिए। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम अब हमारा फ़र्टिलाइज़र बनाना। तो फ्रेंड्स, फ़र्टिलाइज़र बनाने के लिए हमें क्या ले लेना है? हमें ले लेना है मटर के छिलके। हम क्या, मैंने बताया था ना, बिल्कुल यूनिक फ़र्टिलाइज़र बनाने वाले हैं। तो आज हम बनाएंगे मटर के छिलकों से फ़र्टिलाइज़र। तो हमें कैसे बनाना है फ़र्टिलाइज़र? हमें ले लेना है एक मुट्ठी मटर के छिलके और उसमें डाल देना है एक लीटर पानी। और पता है एक चीज़ और क्या डालनी है हमें इसमें, अभी बताती हूँ। और फ्रेंड्स, हमें डाल लेना है करीबन 10 ग्राम इसमें गुड़ और हमें इसे 4 से 5 दिन के लिए डीकम्पोज होने के लिए रख देना है। गुड़ हमने क्यों डाला है, मैंने आपको पहले भी एक बार video में बताया है, फिर से बता देती हूँ। ये डीकम्पोजिंग की प्रक्रिया को बहुत तेज़ कर देता है और जो हमारे plants के लिए गुड बैक्टीरिया होते हैं उन्हें एक्टिव कर देता है। उनका मनपसंद खाद्य पदार्थ है ये गुड़, यानी जैगरी। तो 4 से 5 दिन में आपका ये फ़र्टिलाइज़र बनके तैयार हो जाएगा और फिर आप इसे आराम से अपने फ्रूटिंग plants, flowers के plants, vegetables के प्लांट, सब्जियों के पौधे, फूलों के पौधे और फलों के पौधों में आराम से यूज़ कर सकते हैं। इसे आप इंडोर plants में भी यूज़ कर सकते हैं। बस इंडोर plants में आपको इसे डाइल्यूट करके देना है। 1 लीटर फ़र्टिलाइज़र है तो 1 लीटर पानी डाल के देना है उसमें। और जो लोग, जो plants आपके इंडोर नहीं हैं, बाहर धूप में रखे हुए हैं, तो आप उन्हें इसे ऐसे ही दे सकते हैं, बिल्कुल भी आपको पानी मिलाने की इसमें ज़रूरत नहीं है। और मटर में फाइबर होता है, जिंक होता है, आयरन होता है, विटामिन्स होते हैं। तो ये विटामिन और मिनरल से भरपूर एक ऐसा पदार्थ है जिससे क्या आपके plants की पूरी जितनी भी उनकी नीड है, ज़रूरतें हैं, वो पूरी हो जाती हैं। अपने आप में ये एक सर्वगुण संपन्न कंप्लीट फ़र्टिलाइज़र है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे डालते हैं अपने plants में। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का आपका फ़र्टिलाइज़र बनके तैयार हो जाएगा। देखें इस कलर का। और ये जो है, जो मटर के छिलके हैं इसमें बचे हुए, इन्हें हमें बिल्कुल नहीं फेंकना है, इन्हें सुखा के रख लेना है। उसका भी, उसका क्या यूज़ करना है मैं आपको अगली video में बताऊंगी। तो फ्रेंड, इसे यूज़ कैसे करना है, इसे छान लेना है, छान कर यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे छान लिया है। तो अब ये मेरा रवीना पाम का प्लांट है, मैं इसे दे देती हूँ इसे। और ये कुंदा जैस्मिन का प्लांट है, इसे भी दे देती हूँ मैं इसे। ये मेरा सॉन्ग्स ऑफ इंडिया प्लांट है, इसे भी मैं दे दूँगी इसे। ये मेरा एक चीकू का प्लांट है, देखिए इस पर चीकू भी आ रहा है, इसे भी दे दूँगी मैं इसे। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो मेरी video को like करें, शेयर करें, कमेंट करें और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.